Hello friends, मैं हूं गणेश देवांगन और मेरे YouTube channel Rani tailor and designer में आप लोगों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के अपने इस वीडियो में मैं आप लोगों को 32 इंच कटोरी ब्लाउज की कटिंग कैसे करते हैं वो पूरी Step-by-step बताऊंगा और साथ ही साथ मैं आप लोगों को उसकी stitching यानी कि फ्रंट पोजीशन के कैसे जोड़ते हैं उसे बताऊंगा। तो आप मेरे इस वीडियो को पूरा देखिए और साथ ही साथ मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबाएं, जिससे कि ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम नाप को समझ लेते हैं। ब्लाउज़ की लंबाई चौदह इंच है, शोल्डर है हमारा दस इंच, सीना है बत्तीस इंच और कमर है इसका चौबीस इंच और सामने गला छः इंच और पीछे गला इसका है दस इंच। फ्रेंड्स, ये जो नाप है ये हमारा बॉडी नाप नहीं, ये कपड़े से लिया हुआ नाप है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, हमें ऐसा डबल फोल्ड पेपर लेना है। हमारा ऊपर वाले पोर्शन में सामने पल्ला कटेगा और नीचे वाले पोर्शन में हमारा बैक पोर्शन कटेगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम ब्लाउज़ की लंबाई को ड्रा कर लेते हैं। तो ब्लाउज़ की लंबाई हमारी पंद्रह इंच सॉरी चौदह इंच है, तो हम उसमें एक इंच बढ़ा के यानी कि पंद्रह इंच में ड्रा करेंगे और इसको स्केल से हम सीधा खींच लेंगे। हमेशा सीधी लकीर खींचने के लिए फ्रेंड्स स्केल का ही उपयोग करें, टेप का नहीं। उसके बाद आते हैं फ्रेंड्स हम शोल्डर में। तो शोल्डर फ्रेंड्स हमारा दस इंच है, तो दस इंच का हाफ होगा पाँच इंच। और फ्रेंड्स लगे हाथ मैं गले का फैलाव भी ला लेता हूँ। तो फ्रेंड्स इसमें मैं ढाई इंच में फैला लूँगा। मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ कि गले का जो फैलाव है वो चेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं रहता। अगर ब्लाउज में हमारी पाइपिंग और ऊपर का दबाव यानी कि पौन इंच हम रखेंगे तो हमारा शोल्डर कभी नहीं उतरेगा, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। उसके बाद आते हैं फ्रेंड्स इस साइड भी हम यहाँ पर गले का फैलाव ढाई इंच में लगा लेंगे निशान और यहाँ पर पाँच इंच में। अब इसको हम स्केल से सीधा खींच लेते हैं। अब आते हैं फ्रेंड्स हम आर्म होल में। तो आर्म होल फ्रेंड्स इसको हमको रखना है पाँच इंच का, ध्यान रखेंगे। बत्तीस इंच सीना है हमारा तो हम पाँच इंच रखेंगे। फ्रेंड्स हमको आर्म होल हमेशा छोटा लेना है, हमेशा एक्यूरेट आर्म होल नहीं लेना है, क्योंकि उससे क्या होता है कभी सिलते वक्त अगर आर्म होल हमारा बड़ा हो जाएगा तो वो छोटा नहीं हो सकता, लेकिन सिलते वक्त अगर आर्म होल हमारा छोटा रहेगा तो हम उसको बड़ा कर सकते हैं। अब आते हैं फ्रेंड्स हम सामने गले में। तो सामने गला हमारा छः इंच है, तो मैं इसमें साढ़े छः इंच में निशान लगा रहा हूँ। और फ्रेंड्स मैं इसमें गोल गला ड्रा कर रहा हूँ, आप अपने पसंद के अनुरूप इसमें गला ले सकते हैं। उसके आते हैं फ्रेंड्स हम इसके सीने में। तो सीना हमारा बत्तीस इंच है, तो बत्तीस इंच का फ्रेंड्स एक चौथाई होगा हमारा आठ इंच और इसमें मैं डेढ़ इंच मार्जिन ऐड कर रहा हूँ। ये मार्जिन फ्रेंड्स हमारा ढीला करने के काम आता है। अब आते हैं कमर में। तो कमर हमारा चौबीस इंच है, तो चौबीस इंच का एक चौथाई होगा फ्रेंड्स हमारा छः इंच और एक इंच पीछे पल्ले में जो डॉट पड़ता है ये उसका है, और डेढ़ इंच हमने ऊपर में भी लिया है, तो डेढ़ इंच मैं नीचे भी मार्जिन ले रहा हूँ और इसको भी मैं सीधा खींच लेता हूँ स्केल से। फ्रेंड्स मैं इसमें मार्जिन का भी निशान लगा रहा हूँ क्योंकि कुछ सब्सक्राइबरों का कहना होता है कि सर मार्जिन में भी आप ड्रा किया करें। अब आते हैं फ्रेंड्स हम आर्म होल में। तो आर्म होल फ्रेंड्स हमको परफेक्ट निकालने के लिए अंदर की ओर तिरछी लकीर आधा इंच में ले लेना है, यानी कि यहाँ पर से। अब आते हैं फ्रेंड्स हम सामने पल्ले की गहराई के लिए। तो फ्रेंड्स उसके लिए मैं यहाँ पर से एक इंच में निशान लगा रहा हूँ, ये देखिए। अब इसको मैं ऊपर से ऐसे लाते हुए बिल्कुल परफेक्टली जहाँ पर हमने एक इंच का निशान लगाया था लाके मैं इसको मिला दूंगा, ये ऐसे। उसके बाद फ्रेंड्स ये ऐसे। उसके बाद फ्रेंड्स ये सामने पल्ले की गहराई हमारी, पीछे पल्ले की गहराई के लिए फ्रेंड्स हमको डेढ़ इंच में निशान लगाना है यहाँ पर से कॉर्नर से। और इसमें भी कर्व लेते हुए फ्रेंड्स हमको लाके इसको ऐसे बिल्कुल लास्ट में लाके इसको ऐसा मिला लेना है, ये देखिए ऐसा। अब आते हैं हम योक पट्टी के लिए। तो योक पट्टी मैं ऊपर से चूंकि चौदह इंच हमारी ब्लाउज़ की लंबाई है, बारह इंच में निशान लगाऊंगा और इस साइड भी फ्रेंड्स मैं बारह इंच में निशान लगा रहा हूँ। इसको भी मैं स्केल से सीधा खींच लेता हूँ। अब आते हैं फ्रेंड्स हम कटोरी में। चूँकि बत्तीस इंच सीना है हमारा तो इसमें कटोरी हमें लगेगी फ्रेंड्स पाँच इंच की। तो मैं इसमें पाँच इंच में ड्रा कर रहा हूँ और पाँच इंच का हाफ होगा ढाई इंच। ये ढाई इंच में भी मैंने एक निशान लगा लिया हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ जहाँ हाफ लिया था वहाँ पर एक इंच में ये मैं स्टार मार्क कर दिया हूँ। और फ्रेंड्स इस साइड से देखिए, इस साइड से मैं इसको ले रहा हूँ पौने दो इंच, ध्यान रखेंगे पौने दो इंच। और इस साइड फ्रेंड्स मैं ले रहा हूँ पौन इंच। कहाँ कहाँ पर मैंने कितने इंच में निशान लगाया फ्रेंड्स, अगर आपको समझ में ना आए तो आप इस वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं या फिर मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पर भी पाँच इंच में निशान लगा रहा हूँ। और यहाँ पर जहाँ हमने एक इंच लिया था यह कॉर्नर से, हमको रखना है दो इंच में, देखिए दो इंच में। और ये ऊपर की साइड फ्रेंड्स हमको रखना है पाँच इंच में, ये पाँच इंच में। अब इसको मैं स्केल से सीधा यहाँ कर लेता हूँ और इस साइड फ्रेंड्स मैं इसको ऐसा कर्व लेते हुए लाके इसको मिला लेता हूँ। ये हमारी कटोरी का स्क्रैच तैयार हो गया है। और इस साइड फ्रेंड्स जहाँ मैंने पौने इंच लगाया था, इसको ऐसे हाफ कर्व लेते हुए, एकदम तिरछा नहीं लेना है, इसको ऐसा राउंड शेप लेते हुए हमको कट करना है। तो ये हमारा सामने पल्ले का ड्रा हो गया है। तो चलिए अब हम इसको कट कर लेते हैं। पीछे पल्ले में फ्रेंड्स हमको दस इंच गला डीप करके कटिंग कर लेना है। अब इसको भी हम अलग-अलग कटिंग कर लेते हैं।
सामने पार्ट फ्रेंड्स अलग अलग कट गया है। अब हम आते हैं कटोरी में। तो कटोरी के लिए फ्रेंड्स हमको एक अलग से पेपर ले लेना है ऐसा। अब उसके ऊपर फ्रेंड्स हमको इसको एज इट इज़ पहले तो हम इसको छाप लेंगे, यानी कि कॉपी कर लेंगे, साधारण शब्द में बोले तो इसको। अब फ्रेंड्स क्या करना है, तो फ्रेंड्स अब हमको इस साइड से सवा इंच बढ़ा लेना है और इधर आधा इंच, यहाँ पर भी आधा इंच और इस साइड भी फ्रेंड्स हमको सवा इंच। अब इसको हम स्केल से इस साइड का मिला लेंगे और इस साइड फ्रेंड्स हमको ऐसा कर्व लेते हुए जहाँ पर हमने सवा इंच का निशान लगाया था ये ऐसे ला के मिला लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स जहाँ पर हमने डॉट का निशान लगाया था यहाँ पर टेप रख के नीचे में ढाई इंच में मार्क करना है और इसको यहाँ से मिला लेना है। ये कटोरी तैयार हो गई है। अब हम इसको भी कट कर लेते हैं। अब फ्रेंड्स अब इसका डॉट निकालने के लिए हम इसको यहाँ से ऐसा हाफ कर लेंगे। बिल्कुल सेंटर में लीजिए इसको, जहाँ पर हमने ये डॉट का निशान लगाया था। उसके बाद फ्रेंड्स हमको इस साइड से आधा इंच छोड़ देना है। चूँकि कटोरी हमारी पाँच इंच की थी तो यहाँ पर पाँच इंच का हाफ ढाई इंच में हम ऐसा निशान लगा लेंगे। उसको भी हम यहाँ ऐसे और ऐसे, ये कटोरी हमारी तैयार हो गई है। अब मैं इसको कपड़े में कैसे कटिंग करना है वो आपको दिखाता हूँ। ये मैंने कपड़ा ले लिया है। अब इसमें मैं इसको रख के सामने का पोर्शन ही फ्रेंड्स कट करके दिखाऊंगा आप लोगों को। देखिए फ्रेंड्स, हमको कहीं भी और एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लेना है, सिर्फ यहाँ पर मैंने पौन इंच मार्जिन लिया हुआ है। आपको भी जब आप कटिंग करेंगे तो ये योक पट्टी में आपको नीचे की ओर पौन इंच का मार्जिन लेना है। तो चलिए अब मैं इसको अलग अलग कट कर लेता हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, कट गया है। अब इसको मैं आपको सामने पल्ले को मशीन में सिलाई करके दिखाता हूँ। उसके बाद देखना कि आप इसकी पफ कैसे आया है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को एक खास टिप देना चाहूँगा। जब भी हम कटोरी को जोड़ते हैं तो कटोरी हमारी खींचनी नहीं चाहिए, हल्के हाथों से हमको नम दे के ही चढ़ानी चाहिए। और सबसे पहले हमको कटोरी को जोड़ना चाहिए, उसके बाद हमको डॉट मारना चाहिए। तो चलिए मैं आपको अब कटोरी जोड़ के दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, मैं इसमें कंट्रास्ट धागे का उपयोग कर रहा हूँ जिससे कि आपको stitching करते हुए समझ में आ सके। देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल बराबर आया हुआ है। अब मैं इसमें डॉट में सिलाई लगा लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसमें योक पट्टी जोड़ लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सामने के पोर्शन को जोड़ लिया हूँ। अब आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत से यह stitching हुआ है। अब हम आपको इसमें पीछे पल्ला मैं रख के दिखाता हूँ कि ये एग्जैक्ट हमारा तैयार हुआ है कि नहीं। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल परफेक्ट ये रखा हुआ है। ये देखिए, कहीं से भी हमको कोई भी पोर्शन को इसमें कट छट करने की आवश्यकता नहीं है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी और आप मेरे चैनल में बने रहिए। जब तक के लिए thank you for watching, take care.